छात्रों, सात्वी कक्षा का दूसरी काई का पहला पार्ट जो है अस्पताल उसके बैरह में हम आज जानकरी लेंगे अस्पताल का अर्थ है चिकित साले यानि की इंगलिश में ही से हम होस्पिटल भी कहते हैं स्वास्थिकी देखवाल करने की यह समस्था होती है इसमें विशिष्टा प्राप्त चिकित्सकों यह अन्यस्टाफ के दौरा तथा विभिन्न प्रकार के उपकर्णों की साहित्ता से रोग्यों का निदान यह चिकित्सा की जाती है चात्रों अस्पताल के इस चित्रपाठ को हमने समझ लेना है और इसका निरिक्षन जान लेना है तो सबसे पहले यहां हम देख सकते हैं कुछ त्री कुछ पुरुष और बच्चे यहां दिख रहे हैं डॉक्टर भी है, नर्स है, वार्डवा है और कुछ पेशेंट भी यहां हम देख सकते हैं उसी तरह कुछ सुचना फलक भी लगाए हुए है तो आईए चात्रों सबसे पहले हम देख सकते हैं यहां एक डॉक्टर है जो की अपने पेशन के सामने फाइल लेकर खड़ा हुआ है और उसकी जानकारी उसे दे रहा है चात्रों उसके आगे हम देख सकते हैं एक महीला और एक पुरुष डॉक्टर से मिलने के लिए आने वाली अपने बारी का इंतजा कर रहे हैं और एक वारण भी हम यहां देख सकते हैं जिसका नाम है ICU ICU का मतलब होता है Intensive Care Unit यह अतिदक्षता विभाग जो मरीज या पेशन्ट अत्यांतर सीरियस होता है उसके लिए यह ICU बनाया गया होता है अलग अलग उपकुर्णों के साथ इस ICU को बनाया जाता है जैसे 20 लिटर यानि ऑक्सिजन देने के लिए एक मशिन भी यहां होता है उसके आगे हम देख सकते हैं एक नर्स एक महिला मरीज को वीलचेर पर ले जा रही है जिसके पेरों में प्लाश्टर लगा हुआ है उसके हाथ में सलाइन भी लगा हुआ है यानि कि उसे शुद्ध हवा में घुमाने ले जाने के लिए वह नर्स महिला मरीज को बाहर ले जा रही है यानि अस्पताल के ही परिसर में यहाँ एक बोर्ड लिखा हुआ है नेतरदान यानि हमें नेतरदान करना चाहिए नेतरदान अच्छा होता है कियोंकि, जो लोग अपनी आखों से नहीं देख सकते है उन लोगों को यह दुनिया देखने के लिए नेतरदान सबस्दे अच्छा दान या महत्वपुर्णrदान माना जाता है उसके नीचे लिखा हुआ है रखतदान महादान यानि कि रक्तदान करना अच्छा होता है रक्तदान सबसे महादान होता है जो मरीज एक्सिडेंट हुए होते है या जिन लोगों को रक्त की आवशकता होती है ऐसे लोगों के लिए रक्तदान एक सर्वश्रेश्ट दान होता है अस्पतल में अलग-अलग वार्ड होते हैं ऐसे ही एक वार्ड के आगे एक वार्ड बॉय रुका हुआ है जो डॉक्टरों को क्या करता है? साहियता करता है उसी के आगे एक लिखा हुआ बोर्ड हम देख सकते है बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ यानि कि बेटियों का जो महत्व कम होता जा रहा है या पिछले कुछ सालों में कम हुआ था उसके लिए यह क्या लगा हुआ है? एक स्लोगन लगा हुआ है सी बोर्ड के सामने हम देख सकते हैं एक महिला एक अपने छोटे से बच्चे के साथ वहां खड़ी हुई है उसके साथ और एक छोटी बेटिया खड़ी हुई है जो एक डॉक्टर से बात कर रहे है उस डॉक्टर के कमरे के बाहर लिखा हुआ है रोगी से मिलने का समय सुबह आठ से दस शाम चार से साथ बचे तर यानि कि अगर आपका घर का या आपके मित्रों का किसी का इलाज यहां आस्पताल में चल रहा हो तो उनसे मिलने का समय इस टाइम में ही आपने मिलना चाहिए ऐसा लिखा हुआ है यहां एक पुछताच कक्षबी है जहां शांती बनाए रखे ऐसा बोर्डर लगा हुआ है एक आदमे उस पुछताच कक्षब के अंदर कंप्यूटर पर कुछ काम कर रहा है उस कक्षब के बाहर एक कूड़ादान रखा हुआ है जिससे की गंदगी या कच्रा सारी और ना फैले बलकि इसका इस्तमाल करके हमने अस्पताल स्वच्छ रखना है इसलिए यह कूड़ादान रखा हुआ रहता है चित्र की एक और लिखा हुआ है छोटा परिवार सुखी परिवार यहनि आपका परिवार जितना छोटा रहेगा उतना ही सुखी रहेगा और सबसे महत्वपुर्णबात हमने सुखी रहने के लिए हमारा स्वास्ते ठीक से रखने के लिए हमने क्या करना चाहिए अच्छा अच्छा खाना खाना चाहिए फॉलम का सेवन करना चाहिए या फिर वायम का हम कर सकते है घुमने जाना चाहिए और अपने स्वास्त को ठीक रखना चाहिए एक बोर्ड पर और एक बात लिखी हुई है रोगी से अधीक बात न करे तो इससे क्या होगा कि रोगी को और ज्यादा तकलिफ होगी इसलिए उनसे अधीक बात ना करते हुए उन्हें आराम कर देना चाहिए आराम करने देना चाहिए और जल्दी से ठीक होने की सुवेच्छाओने देने चाहिए चात्रों आज के इस वातारण के चलती हुए कोरोना का प्रभाव जो है बढ़ रहा है इसलिए कई ज्यादा मरीज क्या हो रहे है अस्पताल में भरती हो रहे है तो हमने मरीज ना बनने के लिए या हमारे जान पहिचान वाले लोग मरीज ना हो इसलिए हमने क्या करना चाहिए खुद की देखवाल करनी चाहिए उनकी देखवाल करने के लिए उनको कहना चाहिए और अपना स्वास्ते ठीक रखना चाहिए छात्रो अस्पताल के इस निरिक्षान पर अधारित कुछ प्रश्न लिख लीजिए जैसे की इस अस्पताल के चित्र में क्या क्या सुचना पट हम देख सकते हैं दूसरा प्रश्न है अस्पताल में कितने डॉक्टर दिखाई दे रहे हैं तीसरा प्रश्न है अस्पताल में सबसे महत्वपूर्ण वार्ड कौनसा होता है चित्र का निरिक्षन करके अपने इन प्रश्णों के उत्तर अपने कापी में लिखने है और एक अगला प्रश्ण मैं आपको दे रही हूं कि अस्पताल से दूर कैसे रहे